वाउ, हम 12th क्लास में आ गई, बस अब स्कूल का last year बचा है और board exam भी है, हम बहुत महनत करेंगे और अच्छी percentage लाकर सबसे best college में admission लेंगे. अक्सर हम सभी students के दिल और दिमाग में यही सब बाते चल रही होती हैं, जब हम class 11 से class 12 में आते हैं, लेकिन कुछ टाइम बात जोश ठंडा पड़ जाता है और students को समझ ही नहीं आता कि पढ़ाई कैसे करें, कौन सा chapter पहले पढ़ें, कितनी देर पढ़ें, क्या पढ़ाई के चकर में अपनी social life विर्कुल खतम कर दें, तो इस वीडियो में आपके सारे doubts किलियर हो जाएंगे और आपके अपने सभी questions का answer भी मिल जाएगा, तो चलिए इस वीडियो को start करते हैं, सबसे पहला question जो students के मन में आता है, वो यह है कि क्या 12th class 11 से hard होती है, क्या हमें class 12 में भ आपको class 12 में उतनी problems नहीं आएंगी, और आपको class 12 की study comparatively easy लगेगी, क्यूंकि class 11 में सभी subjects प्रुकुल नए थे, आपको इससे पहले इसकी ABCD भी नहीं पता थी, लेकिन class 12 में आप जो भी topics पढ़ेंगे, उसका basic आप class 11 में already पढ़ चुके हैं, तो class 12 आपको class 11 से easy लगेग लेकिन अच्छर marks लाने के लिए मेहनत तो करने ही पड़ेगी, next question जो students के mind में आता है, वो यह है कि हमें कि subjects में ज़्यादा time देना है, क्या accountancy में ज़्यादा ध्यान दे, maths में ज़्यादा ध्यान दे या फिर economics में, तो इसका answer यह है कि आपको सभी subjects को equally time देना है, अगर आपको परिशान करता है, वो यह है कि पढ़ाई कैसे करें, हमारा पढ़ने का तरीका क्या हो, इसका reason है कि उन्हें पढ़ाई करने का सही तरीका ही नहीं पता होता, आपको कैसे किसी subject की पढ़ाई करनी है, यह depend करता है कि वो subject कौन सा है, हर किसी subject को पढ़ने का जो तरीका ह होता है वो बिल्कुल अलग होता है जैसे कि हम बात करें accounting की subject की accounting में theory भी होती है general entries भी होती है और practical questions भी होते हैं तो इसकी जो तयारी का pattern होगा वो बिल्कुल different होगा business studies के pattern से accountancy में अगर आपको अच्छे marks लाने है तो इसके लिए सबसे पहले आपको जो तरीका पनाना है वो है reading आपको सबसे पहले chapter की reading करनी है और reading करते time से फॉर सिर्फ आपको concept अपने clear करने है उसके बाद आपको second time reading करनी है जब आप second time reading करो तो आपको साथ ही साथ जो keywords है या फिर प्ले सकते हैं जो भी sentences आपने underline किये थे उसके बाद आपको concept clear हो जाएंगे फिर आप practice करोगे practical problems की यानि numerical questions की अगर इस तरीके से आप accounting पढ़ोगे तो definitely आपके accounting में marks अच्छे हैंगे ऐसे ही economics का जो subject है उसमें graph, theory और practical problems ये तीनों मिली जली होती है अगर आपको economics में इस तो इसी लिए economics में भी अच्छे marks लाने के लिए आपको इसके concept clear होना बहुत जरूरी हैं उसी तरह जो business studies है वो ब्रकुल different subject है इसमें theory, theory और safe for safe theory ही होती है तो इसमें जितना focus आप reading पर लगाएंगे यानि जितनी बार reading करोगे उतने ही अच्छे marks आपके इस subject में आएंगे अब question जो आता है students के mind में वो ये है कि जो हमारी social life है क्या हम उसको ब्रकुल zero कर दें तो देखिए 12 में अच्छा perform करने के लिए मेहनत तो करने ही पड़ेगी और मेहनत करने के लिए आपको दिन में कई-कई घंटे पढ़ना होगा ऐसे में अगर facebook, instagram, youtube, etc. पर अगर आप प्राई से distract हो जाओगे इसी लिए आपको social media का use zero तो नहीं करना है लेकिन limited करना है यानि जब जरूरत हो तभी आप इसका use करें YouTube का use करें सिर्फ और सिर्फ आप educational videos देखने के लिए WhatsApp या फिर Facebook का use करें आप अपने classmates या फिर friends से connect करने के लिए और अपनी कोई भी problem discuss करने के लिए unnecessarily इनका use ना करें अब बात आती है कि क्या करें और क्या ना करें तो देखिए आपको क्या करना है वो ध्यान से सुनिए सबसे पहले तो आपको एक time table बनाना है अपनी अपनी जरूरत के according सबका time table अलग होता है और फिर उसको strictly follow करना है इसके साथ साथ अपने आपको energetic रखने के लिए योगा करनी है और साथ ही साथ protein rich diet लेनी है जिससे कि आप अच्छा feel करो energetic feel करो ताकि आप अच्छे से concentrate कर पाओगे अपनी study पर और साथ ही साथ आपको अच्छे से नीन भी लेनी है क्योंकि अगर आप सोगे नहीं तो थका थका मैसूस करोगे और अपनी क्योंकि इससे आपका time waste होगा और साथी साथ पढ़ाई से आपका ध्यान भी भटकेगा इसके लिए क्या कर सकते हैं इसके लिए अगर आपको कभी shopping करनी है तो वह आप online कीजी ताकि आपको बाहर ना जाना पड़े और बिना वज़े आप इधर अधर नहीं जाएगा जिसस इसी के साथ ये वीडियो खतम होता है ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे comment box में लिखकर ज़रूब दाएगा तो इसी तरह की और वीडियो को देखने के लिए हमारे चनल को subscribe कीजिए तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए thank you